Purnia के सांसद pappu yadav पर रंगदारी मांगने का आरोप लगा है। purnia में फर्नीचर व्यवसायी राजा कुमार ने pappu yadav और उनके सहयोगी अमित यादव पर रंगदारी मांगने का आरोप लगाया है। मुफस्सिल थाने में pappu yadav के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। व्यवसायी का आरोप है कि pappu yadav ने पहले 2021 में रंगदारी के तौर पर 10 लाख रुपए मांगा था। व्यवसायी राजा कुमार की सुरक्षा में फिलहाल पुलिस बल को तैनात किया गया है। वहीं pappu yadav ने सारे आरोप को खारिज कर दिया है। pappu yadav ने साजिश का आरोप लगाया है।
सांसद pappu yadav के खिलाफ FIR, कारोबारी से 1 करोड़ की रंगदारी मांगने का आरोप। pappu yadav के खिलाफ साजिश या सच? purnia से निर्दलीय चुनाव जीतने वाले सांसद pappu yadav पर संगीन आरोप लगा है। फर्नीचर कारोबारी राजा कुमार ने pappu yadav और उनके सहयोगी अमित यादव पर रंगदारी मांगने का आरोप लगाया है।
जिस दिन इलेक्शन का रिजल्ट आया 4 तारीख को रात में 10:31 पर कॉल किया और बोला कि अब तुम जो बोले थे नहीं दिए हो तो अब एक का व्यवस्था करो, 1 करोड़ का, नहीं तो purnia 5 साल के लिए छोड़ दो, नहीं तो गेट से बाहर मत निकलो।
किसने बोला ये?
अमित यादव।
अमित कौन है?
उनका मतलब कि कार्य करता है, मधेपुरा से कार्य करता है उनका।
अच्छा, तो उनके नाम पे बोला।
हाँ, उनके नाम पे खुद pappu yadav भी कितने बार हमको बोले थे दुर्गा पूजा से 2021 से।
उधर pappu yadav ने अपने ऊपर लगे आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया है। इसे एक राजनीतिक षड्यंत्र करार दिया है। देश प्रदेश की राजनीति में मेरे बढ़ते प्रभाव और आम लोगों के बढ़ते स्नेह से परेशान लोगों ने आज purnia में घृणित षड्यंत्र रचा है। एक अधिकारी और विरोधियों की साजिश को बेनकाब करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के अधीन इसकी निष्पक्ष जांच करवाई जाए, जो दोषी हो उसे फांसी दे दें। फिलहाल इस मामले में नवनिर्वाचित सांसद pappu yadav पर धारा 385, 504, 506 और आईपीसी की धारा 34 के तहत FIR दर्ज की गई है और purnia पुलिस दूध का दूध और पानी का पानी करने में जुट गई है।
purnia से निर्दलीय सांसद राजेश रंजन उर्फ pappu yadav और उनके सहयोगी अमित यादव पर फर्नीचर व्यवसायी से रंगदारी मांगने और जान से धमकी देने के आरोप में मुफस्सिल थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। वहीं इस बाबत सांसद pappu yadav ने अपना एक वीडियो जारी कर कहा है कि राजा कुमार पहले भी कई लोगों पर झूठा FIR कर चुका है। उन्होंने एसपी से इसकी पूरी जांच करने का आग्रह किया है। pappu yadav ने कहा कि कुछ लोग राजनीतिक साजिश के तहत उन्हें फंसाने की कोशिश कर रहे हैं।
मांगने का आरोप है कि 2021 में कई बार बोला गया था, उसके बाद 2023 में भी उस संबंध में गाली गलौज किया गया था, फिर इलेक्शन के पहले भी मांगा गया था और उसके बाद काउंटिंग ख़त्म होने के उपरांत भी उनके सहयोगी के द्वारा एक फ़ोन किया गया था। तो अभी तक आरोप यही है और उस संबंध में हम लोग जांच कर रहे हैं।
यह एक विवादास्पद इंसान जो कई तरह के स्मगलिंग करते हैं। मैं लॉयर को कहा हूं कि इन पर मानहानि का मुकदमा की तैयारी की जाए। और मुझे एक बात आश्चर्य लगता है कि बिना इन्वेस्टिगेशन के, जिससे कोई बातचीत नहीं 4 साल 5 सालों में है, और मैं जानता भी नहीं कि कौन है ये व्यक्ति, और तुरंत FIR करके पुलिस के इस पर चढ़ा देना।